किसान नेता बियंद सिंग जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सर आज आपने नए सिरे से अंदोलन की शुरुआत करने की बात करी है आखिर क्या है नए सरूप नए सिरे से नहीं करी है आंदोलन वही पुराना है सरूप बदला है आपके टीवी पर आता है ना कि रुकावट के लिए खेद है आता है या फिर आपका आता है कि कमर्शल ब्रेक के बाद वापिस आएंगे वही हमारा हम भी कमर्शल ब्रेक के बाद वापिस ही आ रहे हैं यह सरूप बदला है, आंदोलन वही है, हमें MSP की गैरंटी पूरी चाहिए, और जो बाकी चीज़े हैं, वो तही है, और गाओं के अंदर यह आंदोलन होगा, और मजबूती से होगा. अधिर ऐसा क्या हुआ जब BM सिंगी किसान अंदोलन छोड़के गए और वापिसी से दुवारा से अब नए स्वरूप से लाने की बात करें? वो तो मैंने उसी दिन कहा था जब हम गए थे, उसी दिन हमने कहा था, कि इस रूप से हम काम नहीं कर पाएंगे जहां हमारे साथी मर जाएं या एक्सिडेंट हो जाएं, तो निया स्वरूप होगा, तो सबसे बात करके, या अकेला नहीं सबसे बात करके इस रूप निया होते हैं कि बिना भीड के जाएंगे देखिए वोई तो आपको है ना अब हमने बिना भीड लाए एक ऐसा हम लोग ने इन फायों ने रास्ता निकाला है कि पांच पांच आदमी हर रोज एक गाउं से मोदी जी को अपना संदेश भेजेंगे अगर आप बताईएंगे ना कि पांच सो गाउं senior होते हें तो धाइए हजार लोग मोदी जी को रोज भेजेंगे लाखों इसह कहें गेड़ नाम भी है पता बी यह गाओं भी擊 impact करेंगे रहेगा यूपी जोगों से भी वारता करो जैसे पंजाब श्राप करी थी क्या दिक्कत है मुस्त बाइं करो यह स् सीरी वारता करेंगे आपसे एक अखरी सवाल राकेश टिकेट के कहने पर कुछ इसान जो है वो अपनी फसल को ही बरबास करने में लगे वो क्या लगता है आपको यह करना सही रहेगा मुझे नहीं मालूम कि राकेश ने क्यों कहा है उसने अगर मैं मानता हूं राकेश को जान है वैसी किसान कज़े में है और अगर आपने फसल बर्बाद कर दी तो और कज़े में जाओगे यह काम कोई ना करे आपके लिए लड़ाई हम लड़ रहे हैं आपका पूरा गाउन लड़ेगा आपके लिए अब शुक्रिया हमसे बात करने तो यह थे बीम सिंग का कहना है क हम नए सरूप से किसान अंदोलन करेंगे शुवंगुपता टैन यूज दिल्ली